in formalities are PDA So in formalities are PDA में हम discuss करते हैं कि हमारे पास input state से output state कोई भी state है Q1 से Q2 के जाने करी हमारे पास किस तरह से हम transition function को show करेंगे हमारे पास input symbol है और हम कहरें कि W1 हमारी popping string है और W2 हमारी pushing string है तो इसको अगर transition function की form में लिखें तो आप कहेंगे कि delta transition function हमारा है Q1 आने पे A input होना चाहिए W1 को pop करेंगे और आपकी output state हो जाएगी Q2 और W2 जो है वो आपकी pushing सब string हो जाएगी अच्छा दूसरा आप note करें तो यहां पे जो पहली वाला delta transition function के अंतर है यहां पर parentheses है और यहां is equal to के बाद जो right hand side पे है यहां curly braces के अंदर parenthesis है इसका मतलब यह है कि one possibility है इससे ज्यादा possibility भी हो सकती है यह set की notation है curly braces के अंदर लिखा गया है यह एक element है इससे ज्यादा भी है output आपका Q2 Q3 Q4 भी हो सकता है multiple भी हो सकते है इस तरह के ordered pair यहां देखे यह example another example अगर Q1 पर है आप Q2 भी जा सकते है और Q3 भी हो सकते है तो transition function क्या हो जाएगा कि Q1 पर A आने पर अगर input पर W है तो output W2 भी हो सकता है output W3 भी हो सकता है output state W Q2 भी हो सकती है output state Q3 भी हो सकती है तो यह non-determinism को शोग कर रहे है formal definition में हम गए है आपका जो formal definition of push down automate है उसमें पहला जो टपल है वह है Q set of states उसके बाद sigma है sigma के बाद sigma क्या है input alphabet tau है यहां पर हम tau use करते है stack alphabet यहां पर हमारे पास transition function है डाड़ेटा small sigma भी कहते है यह हमें शोग करता है कि आपकी जो state transition क्या होगी and initial state है Q not and Z start start जो stack के ओपर हमारी start symbol होती है Z से शोग करें, dollar से शोग करें it's a symbol यहां पर आप definition के इंदर शोग करेंगे और accept states है accept states है accept state नहीं है बलकि multiple states है एक से जादा final states हो सकती है initial state ही होगी जैसे हमारे पास NFA, DFA में definition है तो यह इसकी formal definition है अब यह देखेंगे कि कितने tuples हैं इसकी 7 tuples है Q, sigma, dollar, delta, q-naught, z and f हमारे पास जो NFA, DFA में होते हैं 5 tuples होते थे grammar जो थी वो 4 tuples होते थे यह 7 tuples है अब हम describe करेंगे कि हम किस तरह से machine की जो execution है उसको कैसे show करेंगे machine की execution को show करने के लिए instantaneous descriptions को use करते है यह 3 tuples के उपर होता है पहले ही जो parenthesis के अंदर symbol आ रही है वो current state को show करते है middle में जो आ रहा है वो remaining input को show करते है और आखरी जो आपके पास symbol है वो current stack contents को show करते है stack के ओपर content के home view इसकी example करते है तोड़ा clear हो जाएगा देखे हमारी जो transition थी जब हम input a आने पर process कर रहे थे pop lambda and push a तो देखे हमारे पास cursor कहां पर है हमारा cursor है तीसरे a पर और इसका मतलब यह है कि आपने input पे aaa को read किया अब आपका cursor कहां जाएगा point कर रहा होगा बी पर तो आपकी जो remaining alphabet कितनी है triple b तो आपने initial state क्या है आपकी q naught है यह ते टॉप पे और input कितना remaining है bbb और stat के stack के जो condition है उसके उपर है aaa और आखर में dollar तो आपने यह आखरी जो 3rd symbol है इसके उपर जो शो करेंगे वह stack की condition को शो कर रहे है इस तरह से हम एक 3 tuple के अंदर machine पूरी machine की current state को describe कर सकते हैं कि इस वकत क्या status है machine का तो उसको हम use कर सकते हैं तो यहाँ पे देखें यह state input remaining input input नहीं remaining input यह जो consume होजगे उसकी बात नहीं कर रहे है कितने रहते हैं और यह है stack की condition का इस वकत तो उसके ओपर aaa and dollar मुझूद है इस तरह से हम show करेंगे यह हमारी instantaneous description खहलाती है अब q naught से लेके q3 तक जाने तक अगर आप किसी machine को instantaneous description में describe करना चाहें नेक्स state है हमने एक और b को process किया और b को process करने के बाद हम कहां पर पहुंचे हमारे पास remaining b कितने रहे दो और stack के ओपर a delete हो गया तो remaining stack के ओपर a कितने रहे दो stack फिर हम अगर a को process करेंगे तो हमारा remaining b रह जाएगा एक और a भी रह जाएगा एक और फिर अगर हम process करेंगे तो हमारे b lambda हो जाएगा नहीं lambda input का रह जाएगा input का रह जाएगा और हमारे पास जो final है यहां पर current state वहां पर सिर्फ dollar रह जाएगा और final हम इस state के ओपर कहां पहुंचाएं gradually हम Q3 पर पहुंचाएंगे final पर पहुंचाएंगे इस तरह से हम process करते हैं हम इसको जो write करेंगे तो एक special symbol यूज करते हैं write करने के लिए अदर हम देखें कि apple के बाद बैट आता है air के बाद भी आता है कौन सी चीज पहले आएगी sorting mechanism में यूज करते हैं नहीं पढ़ा हो तो खेर है लेकिन मैं यह बता देता हूँ यह स्टेट्मेंट पहले आएगी उसके बाद यह स्टेट्मेंट यह स्टेट्मेंट रिडिसर है और यह सक्सेसर है यह टाइम 4 पर है और यह टाइम 5 पर है हम इस तरह से लिखेंगा अब पूरी मशीन के दिस्क्रेप्शन लिखेंगा आप कहेंगे क्यों नॉट पह थे इंपुट पर क्या था ट्रिपल ए ट्रिपल बी और स्टैक पर क्या था डॉलर नेक्स्ट स्टेट्मेंट क्या होई आपने कुछ भी नहीं किया आप क्यू नॉट से निकल के लेमडा ट्राजिशन अल पॉप अल लेमडा अप लेमडा पुश लेमडा यह वाली ट्राजिशन जो आप क्यूवन पर आगर लेगे कुछ चेंज नहीं हुआ आपकी जो कॉंटेंट थी उसमें सिर्फ एक चीज़ चेंज होई वो क्या है वो है स्टेट का नाम वो क्यूवन हो गया अब यहां पर पहुचने के बाद नेक्स्ट टाइम में आप करेंगे आप करेंगे एक एक को प्रॉसेस करेंगे पॉप लेमडा पुश है मतलब क्या हुआ इंपुट में एक एक कम हो जाएगा और स्टैक के उपर एक चला जाएगा तिरह आप बोलेंगे आप पॉप लेमडा पुश है यानि आप पुछ नहीं पॉप कर रहे हैं तो देखें एक एक और कम हो गया और स्टैक के उपर दो ए आगे फिर तीसरी में आपने का आउन लेमडा इंपुट ए आउन इंपुट ए पॉप लेमडा पुश है तो यानि A यहां पर बिलकुछ खत्म हो गए फिर सर्फ B रह गए और स्टैक के उपर तीन A आगे अब नेक्स ट्रांजिशन क्या होगी आपकी स्टेट चेंज होगी क्योंकि अब आप कह रहे हैं तो पहले B को जब करेंगे तो आपकी स्टेट चेंज होगी आप आजाएंगे Q2 के तो रिमैनिंग इंपुट आपके पास डबल B रह गया और स्टैक के उपर से एक A डिलीट हो जाएगा तो दो A रह जाएगी फिर आप इसी ट्रांजिशन को रिपीट करेंगे यह वाला यह वाली ट्रांजिशन चलेगी आप कहेंगे आप पॉप A पुश लेमडा आप कुछ नहीं पुश कर रहें सरफ A को डिलीट कर रहें तो यह वाला सिंगल A रह गया और सिंगल B रह गया अब आप सिंगल वाले B जो आखरी B है उसको पुश लेमडा मतलब A भी डिलीट होगे और B भी डिलीट होगे तो नेक्स स्टेट आपकी यह आप आप क्यू टूपे हैं इंपुट पर कुछ भी नहीं है जब इंपुट पर कुछ भी नहीं है आप कौन से ट्रांजिशन रहेंगे इंपुट करेंगे यह वाली ट्राजिशन चलिए इंपुट कंस्यूम हो चुका है और स्टैक पहां पर पहुंचके आप डॉलर पर पहुंच गए तो डॉलर को चेक करेंगे हाँ आप एंड़ाफ स्टैक पहुंच करेंगे पुश करेंगे दुबारा से और आप फाइनल स्टैक के पहुंच जाएंगे जो के आपकी फाइनल स्टैक है अब यहां पर आपने देखिए इनिशल स्टैक से पूरी ट्रांजिशन के जरीए पूरा प्रोग्राम शो कर दिया कि आप किस तरह से स्टेंग को प्रूफ करेंगे यह स्टेंग पार्ट अब देखिए या नहीं है अब हम इसको ब्रीफ कर सकते है पर आप्रूबलकृब कर तरह सकते हैं िस स्टेट से लेके इस स्टेट आपके पास एक ऋ–डять से ज्यादा ट्रांजिशन होई है तो आप इसको प्लेक्जोग्राफिकल ओडरिंग के उपर जो सिंबल है इसको स्टार लगाएंगे आप कहेंगे यह input हो तो output इस पर जाया जा सकता है अगर ऐसा है और यह Q3 final state है तो आप कहेंगे यह input जो W है इस डवल्यू बिलोंग्स टू लांग्स टू लेंगज यह इस सेंस में आप यहां describe कर जकते हैं कि पूरी ग्रीफली इस लेक्जोग्राफिकल आडरिंग से आप पूरी एक्जिक्यूशन आप मशीन को शो कर सकते हैं अब हम आगे चलते हैं यहां पर हम देखें लेंग्विज को जब describe कहेंगे तो हम कहेंगे W जो था हमारा यहां यहां न मookie यहां लेंग्विज का पार्ट है यहां ** इस डवली व म्याती इस डवली ब्रॉण किया है? W क्या है आप इनिइशल स्टेर्टेर्ट पर है और w इन्पूत हो वो w आपको और आपके स्टेर्ट का हलग क्या है उसके ओपर जडेट है और S मैंने अधर सिंबल यूज की है, आप के पास इंपुट डव्यू है, आप यूजिंग इनस्टेंटेनियस डिस्क्रेप्शन यहीं सेट आफ स्टेट्मेंट एक्जिविशन के जरीए आप पहुंच जाएंगे के फाइनल स्टेट पे क्यूएफ फाइनल स्टेट पे और आपका इंपुट कंजीम हो चुगा हुआ, मतलब इंपुट लेब्डा रह जाएगा, हाँ, स्टैक के ओपर हमने सिंबल चैंज कर दी है, हमने का S, जैसे देख मैंने शुरू में भी आपको कहा था, कि स्टैक का कंस सो पी-डेक्सेप कंटक्स-फारी लैंगेज करते हैं अंधर हमाँ मैपिं करता हैं, लैंगीजिस की अगले मिशीन के ऊपर हम कहां सी लेंगविज्वी प्रोसेटी होती है, यहाँ पर हमने कहा है करता है पी-देक्सेप करता है, जीन veggie को हम सब्सक्त ही में और पी-डेक्स करता है हुआ ठीक हे ऊठ इसको पुरूफ करने के लिए हमारे पाद पो भी सेटूने संब हम सबसेट सिरी यूज़ करते हैं हम कहते हैं कि context-free language या grammar subset of language accepted by PDA और दूसरे तरह से हम कहते हैं कि language accepted by PDA is subset of language or context-free grammar तो दोनों हैं दूसरे का subset भी possible हो सकते हैं जब वो दोनों equal हों दोनों के अंदर सबसेट हो सकते हैं अब इसको प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे हम convert करेंगे context-free grammar को PDA में और वाइस वर्सा PDA के से context-free grammar बना सकते हैं तो पहला start करते हैं हम कोई arbitrary context-free grammar लेंगे और हम convert करेंगे उस grammar को PDA मशीन के अंदर और show करेंगे mapping वन-to-one mapping कि यहां पर देखें आपकी grammar की production rule है और वो production rule जो है वो पीडिये के ऊपर कैसे चलेगा दूसरा production rule है दूसरा production rule प्रूफ कर सकते हैं कि आपके PDA और आपकी context-free grammar one-to-one mapping हो रही है और one-to-one mapping हो रही है तो इसका मतब बोथ हार equal हम इसको लेकर चलते हैं आगे हम simple कहेंगे फार इच प्रॉडक्शन for each production G हम कहेंगे input A पर आपका A variable है और वो production करेगा W अब W हम यहाँ पर यूज करें आपको याद होगा मैंने convention बताइती W जो last symbols होती है वो combination होता है variable and terminal का खीक है तो हम कहेंगे A produce करेगा W और W can be string can be just combination of variable and terminal on input lambda आप A को transform करेंगे W में खीक है अब वो W क्या है string का terminal है तो अब Q1 पे string का terminal क्या है आप कहेंगे A आने पर A को pop करे push करे lambda यहाने पर A को pop करे push करे lambda यह सिंबल हो गई तो यह सिंबल आपने W ने generate की वो W generate हो गया सिंबल सो generate होगी उन सिंबल के one by one हम उसको process करेंगे यहां पर हम जिर्म कर रहे है कि symbol A है तो A आने पर आप कर देंगे स्टैक के उपर भी तो यह है तो पॉप कर देंगे और lambda को push करेंगे अगर हम स्टेट पर पहुंचेंगे हमारा input consume हो गया और हम final state पर पहुंचके यह स्टैक की condition यह होगी कि स्टैक पर हमारे पास सिरफ dollar sign है तो हम कहेंगे यह acceptable है फार इच टर्मिनल हमें यह transition शोग करनी होगी इसके एक simple conversion process है यह आपने क्या करना है rule को transform करना है transitions के अंदर और वो transitions आपकी final state भी लेगे जा रही हो speed यह मशीन को इसकी example करते हैं example से और के लिए हो जाएग आपको left side पर आपको grammar नजर आ रही है grammar में देखें हमें s produce a s variable t variable and b terminal s से हमारे पास generate हो रहा है simply b terminal t से generate हो रहा है t variable and a terminal और आखर में t अपने आपको खत्म कर लेता है using lambda production यह हमारे पास symbol अब इस grammar को हमने पीडिये के उपर map करना है गोर की जगह इस grammar से produce क्या होगा a जोर भी ऐसा ही है a और b produce हो रहे है तो a s t d अब s की जगह पर क्या आ जाएगा b आ जाएगा क्योंकि s खत्म हो जाएगा जब उसको finish करना हो तो वह अपने आपको b में convert करेगा और finish हो जाएगा t क्या करेगा t a को produce करेगा और continuously चलता जाएगा और स्टार्ट सिंबल है grammar की उससे हमने grammar generate करानी है यह उससे string generate करेंगे हम ऐसे start करेंगे और यह string generate करा देंगे इन production के सुरत में क्या होगा एक input string आपके पास बच जाएगी अब उस input string को आपने process करना है और उस input string में है क्या a's and b's और a's और b's को process करने के लिए आपने क्या करना है यहां पर उसकी transition देना है आपने का a आने पर a को pop कर दो push lambda करो b आने पर b को pop कर दो मतलब यह जो आपने push करवाया था stack और इसका stack को जब आप process करेंगे तो आपके पास a's, b's a's and b's बनेंगे उस a's और b's को आपने stack से remove करना है और अगर वो remove हो गए तो मतलब final क्या होगा आपके stack खाली हो जाएगा आपका input भी खत्म हो जाए और stack भी खाली हो जाए अगर ऐसी condition है कि input भी खत्म हो जाए और stack भी खाली हो जाए तो इसका मतलब यह हुआ कि आप final state रे पहुंच जाएंगे और language आपका जो generate हुआ इस grammar से वह इस PDA के ऊपर acceptable तो language generated by that grammar is accepted by that particular PDA इस तरह से हम इसको proof कर देंगे और यह हमारे पास proof हो जाएगा इसकी simulation कर सकते हैं आप अगर आप paper बनाना चाहें तो आप generate करें इस language से जो भी string generate करना जाए इस grammar को बनाते हुए आप string generate करें इस में A's और B's होंगे वो सारे A और B आप stack के ऊपर store कर ले और फिर उस symbol को stack के ऊपर that suppose यहां पर मैं में बनाते हूं A है A है तीसरा A है और A B है इस string से आपने बनाया ठीक है इस पर होगा इस ने तो आप बी को पाप कर देंगे फिर है क्याने पिर एक को पाप कर देंगे आने पिर यह पाप फिर इंपुड होगा वो process होगे stack को खाली कर देगा और आप final state पहुंच जाएंगे तो यह एक्जैम्पल है जिसने हम ने शोग किया कि जो context-free grammar है, वो PD उसको accept करता है, इसको reverse कर दो, तो हम कहें कि जो PD accept करता है, वो context-free grammar है, तो in general में हम भी कह सकते हैं कि grammar G generate W string and the S start variable of grammar in continuous production rules using derivations, उनको use करते वे जो W produce करता है, वो W अगर हम PDA में as input दे और stack हमारी खाली हो, और हमारी instantaneous description के जरिए हम इसी state पे पहुंच जाए, Q2, जो हमारा input consume हो जाए, stack हमारी खाली हो, जैसे शुरू में भी खाली थी और आखर में भी खाली है, और input में हमारी पर शुरू में W था, और आखर में W क्या हो गया, consume हो गया, और आपके input lambda रह गया, और आपकी Q2 जो है, वो F है, final है, उस सूरत में आप कहेंगे, कि language generated by grammar is the language of machine, accepted by machine, तो यह if and only if लगाया है, आपने bi-directional है, bi-conditional है, कि grammar से बनने वाली language machine की होगी, और machine जो accept करेगी language हो, grammar से generated होगी, यानि आगर आपके पास कोई particular language है, जो PD accept कर रहा है, तो उसकी grammar बनाई जा सकती है, और वो grammar होगी, context-free grammar है, और कोई भ बनेगी, उसके लिए machine हाँ बना सकते हैं, PDA, push-down automata, यह proof का पहला पार्ट था, हमने grammar से PDA बनाए, अब हम उल्टा करेंगे, convert PDA to grammar, वो कैसे करेंगी, अब हम लेखते हैं, कोई एक PDA, arbitrary PDA लेंगे, और we will convert M to context-free grammar, G such that L of M is equal to L of G, और proof करने के वज़ा है, कि हम यह कह रहे is a subset of language accepted by machine and language generated by grammar is a super set of language accepted by machine, अगर यह दोनों possible है, तो इसका मतलब यह है, कि दोनों equal है, language दोनों की equal है